KARELE KARELE अमूमन लोग पसंद नहीं करते, लेकिन अगर करेले ही इतने मज़ेदार हों तो क्या ही कहना। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ मज़ेदार कीमा करेले की रेसिपी। इसका अज्जा नोट कर लें। बॉयल कीमा आधा किलो, आधा किलो ही मैंने करेले लिए हैं। इसको काट के नमक लगा के पंद्रह मिनट रख दें। उसके बाद धो के टिश्यू पेपर पे खुश्क कर लीजिए। मसालों में वन टेबल स्पून लाल मिर्च, वन टेबल स्पून अदरक लहसुन, वन टेबल स्पून धनिया, हाफ़ टी स्पून हल्दी और नमक हस्ब ज़ायका। इमली मैंने ली है दो चम्मच, इसको भिगो देंगे। और एक कप मैंने ऑयल लिया है। राई हाफ़ टी स्पून, कलौंजी हाफ़ टी स्पून और ज़ीरा सौंफ वन वन टी स्पून, चार काली मिर्चें और चार लौंगें। प्याज चार अदद दरमियानी लिए, दो हरी मिर्चों को बारीक काट लिया है और पाँच से छः मैंने कड़ी पत्ते के लिए। बहुत ही आसान तरकीब है ये, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हरा धनिया गार्निशिंग के लिए। पैन में ऑयल ले लेंगे एक कप। ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा। जो खुश्क करके मैंने करेले रखे हैं वो इसमें मैं फ्राई कर लूँगी। करेलों का कलर चेंज होने तक पकाएंगे इसको। अब मैं इसको अलग निकाल लूँगी। सारे करेले जब निकल जाएंगे तो इसी ऑयल में कड़ी पत्ता, हरी मिर्चें थोड़ा सा डाल के फ्राई कर लूँगी और प्याज चकोर काट लिया है मैंने प्याज को। प्याज को ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा सा इसको पका के हम बाकी का मसाला भून लेंगे इसमें। अदरक लहसुन डाल के थोड़ा सा फ्राई करूँगी मैं। उसके बाद तमाम मसाले इसमें डाल के इसको फ्राई करके प्याज में मिक्स कर लूँगी। प्याज हमारी खड़ी खड़ी है।
एक से डेढ़ मिनट पकाऊंगी मैं इसको, ताकि मसाले में से खुशबू आने लग जाए। उसके बाद जो मैंने कीमा उबाल के रखा हुआ है वो ऐड कर दूंगी इसमें। अब हम कीमे को यहाँ भून लेंगे मसाले के साथ। अब सौंफ, ज़ीरा, राई, कलौंजी ये सब मैं मोटा मोटा कूट लूँगी। लौंगे, काली मिर्च जो लिया था मसाला, पीसना नहीं है पूरा, मोटा मोटा इस तरह से इसको कूट लेना है। आप चाहें तो इसको भून भी सकते हैं। कीमा हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें इमली का पेस्ट डाल देंगे और आंच को हम तेज़ कर देंगे ताकि इमली का पानी जो है वो भी ड्राई हो जाए। इसके बाद जो करेले फ्राई करके रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे। कीमा हमारा पका हुआ है, करेले भी हमारे पके हुए हैं। बस जल्दी जल्दी इसको फ्राई करना है, मिक्स करना है। अब जो मसाला हमने कूट के रखा हुआ था वो ऐड कर देंगे इसमें, मिक्स कर देंगे इसको भी। अब हम मसालों को बैलेंस करने के लिए इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे और वो है एक चम्मच चीनी। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। खट्टा मीठा सा फ्लेवर आएगा। इसको भी मिक्स कर अब इसको हम हरे धनिया से गार्निश कर देंगे। मज़ेदार करेला कीमा खाने के लिए तैयार है।